Welcome back to my YouTube channel Yoneek Classes. आज हम क्लास ट्वेल्थ की Political Science यानी कि राजनीतिक विज्ञान का जो न्यू syallbus है, रिड्यूस syallbus 2020 से 2021 का, उसे देखेंगे, क्योंकि ज़्यादातर बच्चों को जो Political Science है उसके syallbus को लेकर काफ़ी कन्फ्यूज़न है और इसमें जो syallbus रिड्यूस होने, जो syallbus कट हुआ है उसके साथ साथ जो टॉपिक्स कट हुए हैं उसके साथ साथ इसमें बहुत ऐसे टॉपिक है जो ऐड भी हो गए हैं। तो इसको लेकर कंफ्यूजन है, तो इस वीडियो के द्वारा आपकी जो कंफ्यूजन है दूर हो सके इसी का प्रयास किया गया है। ये जो वीडियो है ये Political Science Hindi medium के लिए है। तो देखिए जो चैप्टर वन है, फर्स्ट बुक की बात करेंगे सबसे पहले हम, उसका जो चैप्टर वन है उसमें कौन-कौन से टॉपिक्स आएंगे, यहाँ पर जो टॉपिक्स आ रहे हैं उन्हें लिखा गया है। तो जो चैप्टर वन है उसमें द्वितीय विश्व युद्ध के उपरांत दो शक्ति खंडों का उदय, जो द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हुआ था उसके बाद जो दो शक्तियां उभर कर आई थी, अमेरिका और यूएसएसआर, तो इन दोनों के बारे में हमें पढ़ना होगा। और इसके साथ साथ जो शीत युद्ध है वो क्या होता है, ये सारी चीज़ें इसी के साथ इसी में इंक्लूड हो रही है। तो ये जो टॉपिक है आपका आएगा और इसके साथ साथ जो गुटनिरपेक्ष आंदोलन है उसके बारे में भी आपको पढ़ना है, क्योंकि ये भी आपके syallbus में है 2020 से 2021 का। तो इस चैप्टर वन में से क्या चीज़ कट हुई है इसकी बात करें तो यहाँ पर चैप्टर वन के अंतर्गत आपने देखा होगा शीत युद्ध के दायरे, तो ये जो है शीत युद्ध के दायरे ये कट हो चुका है। नव अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था का जो टॉपिक था ये दो टॉपिक आपके कट हो चुके हैं। तो यहाँ पर जो मैं अभी आपको बता रही हूँ ये टॉपिक कट हुए हैं और यहाँ पर जो लिखे गए हैं ये सारे टॉपिक आपको कवर करने हैं। अब देखिए चैप्टर टू, चैप्टर टू है उसके अंदर द्वितीय विश्व युद्ध का विघटन एवं दो ध्रुवीयता का अंत। इसके अंतर्गत हम देखेंगे कि किस तरीके से जो यूएसएसआर है उसे वह समाप्त हो गया है और उसके बाद जो यूएसए वो कैसे उभरा है। और इसके साथ साथ जो विश्व में, विश्व राजनीति में जो नई सत्ताएं स्थापित हुई थी, जो जब यूएसएसआर की समाप्ति हुई तो उसके बाद जो नई नई सत्ताएं आई थी जैसे कि रूस, बल्काना राज्य और मध्य एशिया के जो देश हैं उनके बारे में भी पढ़ना है आपको। अब आगे देखिए, अब आप सोचेंगे यहाँ पर चैप्टर थ्री क्यों लिखा गया है, अगर आपको थोड़ा बहुत मालूम है तो कि चैप्टर थ्री कट हो चुका है। तो ये जो बात आ रही है कि चैप्टर थ्री कट हो गया है, पर ये पूरी तरीके से कट नहीं हुआ है। इसमें जो टॉपिक है अफगानिस्तान और प्रथम खाड़ी युद्ध, इसके दो टॉपिक आपको करने हैं जो किसमें इंक्लूड कर दिए गए, चैप्टर टू में इंक्लूड कर दिए गए हैं। पर आप पढ़ेंगे कहाँ से, आप पढ़ेंगे चैप्टर थ्री से। इसलिए मैंने यहाँ पर आपको कोई कंफ्यूजन ना क्रिएट करने के लिए चैप्टर थ्री ही यहाँ पर लिखा है।
तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको ये नहीं देखना है कि क्या चीज़ कट हुई है, कौन सा चैप्टर डिलीट हुआ है, ये तो आपको जानना जरूरी है, पर इसके साथ साथ आपको ये कंफ्यूजन में नहीं रहना है कि कौन से चैप्टर में कौन से टॉपिक मिला दिए गए हैं। अगर चैप्टर थ्री के अंदर ये टॉपिक हैं तो आप चैप्टर थ्री के अंदर से कवर करेंगे उन टॉपिक्स को, क्योंकि न्यू बुक तो अभी तक नहीं आई है। इसलिए जो चैप्टर थ्री है उसके अंदर जो अफगानिस्तान है और प्रथम खाड़ी युद्ध, जिसे गुल्फ वॉर भी कहा जाता है, ये दो टॉपिक आपके आ रहे हैं। तो इन दो टॉपिक्स को आपको कवर आपको कवर करना होगा। अब बात करें चैप्टर फोर की, तो जो चैप्टर फोर है उसमें जो यूरोपीय संघ है वो आएगा आपका, आसियान आएगा, SAARC, BRICS, China, Russia, Israel और इंडिया, इन सब के बारे में आपको क्या है पढ़ना होगा। इसमें आपके प्रश्न उत्तर पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। अब बात आती है चैप्टर फोर के अंदर कौन से टॉपिक आपके न्यू ऐड हुए हैं, जो आपका BRICS, चाइना, RUSSIA, ISRAEL और इंडिया, ये जो टॉपिक्स हैं ये आपके न्यू ऐड किए गए हैं। इन्हें आपको अलग से, ये आपके बुक में प्रोवाइड नहीं है, ये आपको अलग से करने होंगे कहीं से। तो ये चैप्टर फोर के अंदर ये सारी चीज़ें आएंगी और इन पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब चैप्टर फाइव जो है उसमें देखिए संघर्ष और शांति के लिए प्रयास, जो संघर्ष और शांति के लिए जो भी प्रयास किए जा रहे थे उनके ऊपर देखना है। जनतंत्रीकरण, इसके अंदर आपको कौन कौन से जो देश हैं उन्हें पढ़ना होगा, जैसे कि दक्षिण एशिया, पाक, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका और मालदीव। तो इन सारे देशों के बारे में आपको पढ़ना होगा। मेनली कहा जाए तो ज़्यादा जो आपका चैप्टर है वो कवर हो रहा है। इसमें क्या चीज़ कट हुई है आपके इस चैप्टर में से? आपके इस चैप्टर में से कट हुआ है आर्थिक वैश्वीकरण का इस क्षेत्र पर प्रभाव, जो टॉपिक था वो कट हो गया है। और लास्ट जो टॉपिक था भारत के अपने पड़ोसियों के साथ संबंध, ये दो टॉपिक्स आपके कट हो गए हैं और बाकी चैप्टर आपका यूं का यूं है। तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस आपको जो आपका syallbus है अच्छे से समझ कर प्रिपरेशन करनी होगी। अब देखिए जो चैप्टर सिक्स है फर्स्ट बुक का, उसमें जो UNO के अंग है, UNO यानी कि संयुक्त राष्ट्र संघ के जो अंग है उनके बारे में पढ़ना होगा। और इसके साथ साथ UNESCO, UNICEF, WHO, ILO, तो इनके बारे में आपको पढ़ना होगा। तो देखिए जो ये ILO है ये आपका न्यू ऐड हुआ है, पर जो UNESCO है ये आपको इस चैप्टर के अंदर बस एक नाम के तौर पर दे रखा है, इसके बारे में ज़्यादा डिटेल्स नहीं दी गई है चैप्टर के अंदर, तो इसलिए आपको ये एडिशनल तौर पर करना होगा क्योंकि अभी न्यू बुक नहीं आई है।
अब देखिए सुरक्षा परिषद और इसे बढ़ाने की आवश्यकता क्यों, ये टॉपिक आपका ऐड हुआ है चैप्टर सिक्स के अंदर। सुरक्षा परिषद, सुरक्षा परिषद क्या UNO का एक अंग है और इसी सुरक्षा परिषद के बारे में आपको डिटेल में पढ़ना होगा। इसके साथ साथ आपको यह भी जानने की जरूरत है कि इसे बढ़ाने की क्यों आवश्यकता हो रही है, तो ये टॉपिक ऐड हुआ है। अब देखिए चैप्टर सेवन, चैप्टर सेवन आपका पूरी तौर से डिलीट नहीं हुआ है, उसमें जो आतंकवाद टॉपिक है वो आपको करना होगा और आतंकवाद जो टॉपिक है वो न्यू ऐड हुआ है चैप्टर सेवन में, वो आपको करना होगा और बाकी का जो चैप्टर है वो नहीं करना है। आपको एक काम करना है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अपनी नोटबुक में आप इसे नोट कर लीजिए जो यहाँ पर सिलेबस बताया जा रहा है। अगर नोट कर लेंगे तो आपको याद रहेगा। अब देखिए जो चैप्टर एट है वो आपका पूरा का पूरा डिलीट हो गया है, ये आपके लिए खुशखबरी की बात है। अब देखिए चैप्टर नाइन, जो चैप्टर नाइन है यानी कि जो वैश्वीकरण वाला चैप्टर है उसमें आपका, आपका काफ़ी जो सिलेबस है वो डिलीट हुआ है और यहाँ पर आपको कौन से जो टॉपिक है वो करना है। तो देखिए जो वैश्वीकरण है उसमें आपको वैश्वीकरण की परिभाषा या फिर वैश्वीकरण क्या होता है यह पता होना चाहिए। इसके साथ साथ सांस्कृतिक व राजनीतिक प्रकाशन, इसका मतलब है कि सांस्कृतिक तौर पर और राजनीतिक तौर पर वैश्वीकरण का क्या प्रभाव रहा है, यह आपको पढ़ना है। इसके बाद वैश्वीकरण के वैश्वीकरण के परिणाम पर वाद विवाद, जो वैश्वीकरण के परिणाम आ रहे हैं आज विश्व से, तो उस पर जो वाद वाद विवाद चल रहा है ये आपको करना है। तो ये पूरा का पूरा जो है आपका आपके एनसीईआरटी बुक से कवर हो रहा है। अब बात करते हैं सेकंड बुक की। फर्स्ट बुक के अगर आपको कहीं पर भी कोई भी कंफ्यूजन हो, डाउट हो तो आप बेझिझक पूछ सकते हैं, आपकी हेल्प की जाएगी। अब देखिए जो सेकंड बुक है Political Science की, उसमें देखिए सेकंड बुक का नाम है आपका स्वतंत्र भारत में राजनीति और फर्स्ट बुक हमने कौन सी देखी, समकालीन विश्व राजनीति। तो अब सेकंड बुक स्वतंत्र भारत में राजनीति, उसका देखिए चैप्टर नंबर वन जो है उसमें आपका संपूर्ण पाठ यानी कि जो चैप्टर नंबर वन है पूरा का पूरा डिटो वही का वही आपको करना है। बस उसमें एक जो टॉपिक है वो और ऐड हो गया है, वो है आपका वल्लभ भाई पटेल के बारे में आपको पढ़ना है, किस प्रकार से वल्लभ भाई पटेल ने जो रजवाड़ों का जो विलय है उसमें किस प्रकार से भागीदारी निभाई है, तो वल्लभ भाई पटेल के बारे में आपको करना होगा। अब देखिए चैप्टर टू, जो चैप्टर टू है वो आपका यूनिट फाइव में मर्ज कर दिया गया है, तो उसे आप यूनिट फाइव में एक कांग्रेस प्रभुत्व है उसके अंदर ही आपको चैप्टर टू जो है वो उसे इंक्लूड कर दिया गया है, उसी में आपको पढ़ना है, यानी कि चैप्टर टू में से आपको कांग्रेस प्रभुत्व वाला पढ़ना है। अब देखिए चैप्टर थ्री, जो चैप्टर थ्री है आपका राष्ट्रीय विकास परिषद, जो ये नया टॉपिक है ये ऐड हुआ है, और बाकी के जो टॉपिक्स हैं आपके चैप्टर थ्री का वो पूरा का पूरा आपका चैप्टर, आप ये सोच के चलिए कि एनसीईआरटी बुक में जो चैप्टर थ्री है आपका पूरा का पूरा डिलीट है और ये दो टॉपिक आपके ऐड कर दिए गए हैं जो आपके एनसीईआरटी बुक में आपको नहीं मिलेंगे। राष्ट्रीय विकास परिषद वाला टॉपिक और दूसरा नीति आयोग। पहले योजना आयोग था, तो ये कंफ्यूज मत होइएगा, योजना आयोग और नीति आयोग एक ही है, ये नहीं है। पहले योजना आयोग था, अब उसे बदलकर नीति आयोग कर दिया गया है, तो नीति आयोग अलग से अलग से है। तो आपको राष्ट्रीय विकास परिषद और नीति आयोग ये दो आपको टॉपिक पढ़ने होंगे। अब चैप्टर फोर देखिए, देखिए चैप्टर फोर में विदेश नीति के सिद्धांत है, उसे हमें करना होगा, और इसके साथ साथ दूसरे राष्ट्रों के साथ बदलते संबंध, किस प्रकार से जो दूसरे राष्ट्र हैं, जो दूसरे देश हैं, उनके साथ भारत के संबंध बदल रहे हैं। हमें चाइना का, यूएस का, RUSSIA का, ISRAEL का करना है। तो देखिए चाइना का मिल जाएगा हमें अपनी बुक से, चाहे वो हमारी फर्स्ट बुक से मिल रहा हो चाहे सेकंड बुक से मिल रहा हो। यूएस का मिल जाएगा, RUSSIA और ISRAEL का आपका एडिशनल जो टॉपिक है वो ऐड किया गया है। अब देखिए भारत का परमाणु कार्यक्रम, जो भारत का परमाणु कार्यक्रम है ये आपका चैप्टर फोर जो है उसके अंदर एनसीईआरटी बुक में है, तो आपको इसके लिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब देखिए जो चैप्टर फाइव है उसमें आपको कौन से टॉपिक करने हैं। कांग्रेस का प्रभुत्व, जो मैंने आपको बताया था कांग्रेस का प्रभुत्व जो चैप्टर टू का टॉपिक है और इसे चैप्टर फाइव में इंक्लूड कर दिया गया है, मिला दिया गया है। इसमें आपको क्या पढ़ना है, कांग्रेस का जो प्रभुत्व है किस प्रकार से रहा है, लंबे समय तक रहा है, और उसके बाद किस प्रकार से जनता पार्टी आई थी और कांग्रेस का जो प्रभुत्व है वो वह टूट गया था, जो कांग्रेस प्रभुत्व है वह समाप्त हो गया था। तो ये चीज़ आपको पढ़नी है। और इसके साथ साथ जो द्वि पार्टी प्रणाली है वो पढ़ना है और गठबंधन प्रणाली जो है वो पढ़नी है। अब बात करते हैं चैप्टर सिक्स की। जो चैप्टर सिक्स है इसके अंतर्गत आपको कौन से टॉपिक करने हैं, आपको करने हैं जयप्रकाश नारायण और पूर्ण क्रांति। जो जयप्रकाश नारायण है उनके द्वारा किस प्रकार से क्रांति हुई। राम मनोहर लोहिया और समाजवाद, जो राम मनोहर लोहिया और समाजवाद, इस टॉपिक के बारे में पढ़ना है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय एकात्म मानवतावाद, ये जो टॉपिक है आपका ये नया न्यू ऐड किया गया है, ये आपको एनसीईआरटी बुक में नहीं मिलेगा। आगे देखिए राष्ट्रीय आपातकाल, जो आपातकाल आपका चैप्टर सिक्स के अंतर्गत दिया हुआ है उसी टॉपिक को ये, ये यहाँ पर राष्ट्रीय आपातकाल कह रही हैं, तो कंफ्यूज मत होइएगा, सेम बात है, आपातकाल कहें या फिर राष्ट्रीय आपातकाल कहें। अब देखिए लोकतंत्र अभ्युत्थान, ये भी आपका पहला टॉप, ये भी आपके बुक में है पहले से ही। युवाओं की भागीदारी, पिछड़ा वर्ग और युवा, किस प्रकार से जो युवा हैं उनकी किस प्रकार से लोकतंत्र में भागीदारी हुई है और जो पिछड़ा वर्ग है उनकी किस प्रकार से हुई, ये भी चीज़ आपके चैप्टर सिक्स में आपको मिल जाएगी।
तो ये जो टॉपिक्स हैं आपको चैप्टर सिक्स के अंदर पढ़ने हैं 2020 से 2021 के अंतर्गत। आप देखिए चैप्टर सेवन की बात करें तो ये पूरी तरीके से डिलीट नहीं हुआ, इसमें आपको जो कश्मीर का मुद्दा है वो आपको पढ़ना होगा। अब बात यहाँ पर ध्यान रखने की ये है कि जो कश्मीर का जो मुद्दा था, किस प्रकार से जो कश्मीर का इतिहास रहा है, किस प्रकार से जो कश्मीर है वो भारत में उसका विलय हुआ है, इसके बारे में चैप्टर वन में भी थोड़ा बहुत बता रखा है और डिटेल में चैप्टर सेवन में है, तो वो तो पढ़ना ही पढ़ना है। इसके साथ साथ आपको क्या करना है, जो अभी जो वर्तमान में जो कश्मीर का जो 370 अनुच्छेद है वह ख़त्म हो गया है, उसके विषय में भी आपको पढ़ना होगा, वो भी इसमें इंक्लूड हो चुका है, क्योंकि Political Science है, इसमें साथ साथ जो चीज़ें हैं वो चलती जाती हैं, साथ साथ वो जुड़ती जाती हैं। इसलिए जो कश्मीर का मुद्दा हाल ही में उठा था और उसे सोल्व कर दिया गया है 370 अनुच्छेद को समाप्त करके, तो वो आपको पढ़ना होगा। अब देखिए चैप्टर जो एट है वो पूरी तरीके से डिलीट हो चुका है, तो आप ये मत सोचिए कि आपके जो ये टॉपिक्स हैं इंक्लूड किए गए हैं तो आपका जो syallbus है वो बढ़ा दिया गया है, तो इस चीज़ से आप मत डरिए, क्योंकि आपके कम से कम जो दो चैप्टर्स जो दो चैप्टर्स हैं पूरी तरीके से डिलीट कर दिए गए हैं। इसके साथ साथ कुछ और बहुत सारे टॉपिक्स हैं जो काफ़ी मुश्किल होते थे, उन्हें पूरी तरीके से हटा दिया गया है, बस जो न्यू टॉपिक्स हैं आपके थोड़े बहुत ऐड कर दिए गए हैं। अगर आप उन अगर आप उन न्यू टॉपिक्स को कवर कर लेंगे तो आपके लिए बहुत आसान है syallbus. अब देखिए जो चैप्टर नाइन है उसमें गठबंधन का दौर जो है उसके अंतर्गत आपको राष्ट्रीय मोर्चा पढ़ना है, संयुक्त मोर्चा पढ़ना है, यूपीए पढ़ना है, एनडीए पढ़ना है और विकास और सुशासन के बाद ये पढ़ना है आपको। तो ये आपका चैप्टर नाइन का क्या था, ये आपके चैप्टर नाइन के टॉपिक्स थे। तो अभी जो चैप्टर हमारे जो चैप्टर नाइन नौ नौ चैप्टर्स थे पहले बुक में, अब आपके रिड्यूस कर दिए गए, कम कर दिए गए हैं और कुछ टॉपिक्स आपके न्यू ऐड कर दिए गए। आई होप अब आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा आपका Political Science का syallbus. अब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा आपके Political Science का syallbus. अगर कोई भी कंफ्यूजन हो, कोई भी परेशानी हो तो आप बेझिझक आप क्या कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपके जहाँ तक होगी वहाँ तक मदद करूँगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर कीजिए और अगर इसी तरीके की और वीडियोस अगर आपको चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में आ सके। Thank you.